हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास vodafone का सिम है और आप यूट्यूब या फेसबुक पर वीडियो अपलोड करते हैं तो आप अपनी इंटरनेट की अपलोड स्पीड को कैसे बढ़ा सकते हैं एक ट्रिक की मदद से। जो मैं ट्रिक यूज़ करता हूं वही मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और क्या होता है, कई बार हम वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करते हैं और हमारा वीडियो बहुत बड़ा होता है, वन जी बी का होता है या कई बार आठ नौ सौ एम बी का होता है, और इतना बड़ा वीडियो जब हम अपलोड करते हैं तो बहुत टाइम ले लेता है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आपकी vodafone की इंटरनेट की स्पीड अपलोड के टाइम फास्ट हो जाएगी और आपका वीडियो जल्दी ही यूट्यूब या फेसबुक पर अपलोड हो जाएगा। ये एक बिल्कुल ही छोटी सी ट्रिक है जो कि मैं यूज़ करता हूँ कई बार। कई बार तो मेरे को ज़रूरत ही नहीं पड़ती इसकी कि vodafone की इंटरनेट की अपलोड की स्पीड वैसे मेरी तो ज़्यादा ही रहती है। कई बार क्या होता है, इसकी इंटरनेट की अपलोड की स्पीड कम हो जाती है और मैं ये ट्रिक यूज़ करता हूँ तो वो बड़ी फाइल भी जल्दी से ही वहाँ पर अपलोड हो जाती है। इस वीडियो में मैं आपको वही शेयर करूँगा।
Hold me close till I get up.
और ये देखिए, मैं एक वीडियो अपलोड कर रहा हूँ यूट्यूब पर। और ये मेरा एक सौ चौंतीस एम बी का वीडियो है। यहाँ पर मेरी स्पीड बिल्कुल ही सही आ रही है, फास्ट आ रही है। और क्या होता है, कई बार हमारा वीडियो जो होता है वन जी बी या आठ नौ सौ एम बी का होता है, यहाँ पर मेरी स्पीड भी कई बार कम हो जाती है, के बी के हिसाब से ही आने लग जाती है। मैंने देखा है कई बार मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, बड़े-बड़े वीडियो भी होते हैं आठ नौ सौ एम बी के, तो मैं क्या करता हूँ, अपने एयरप्लेन मोड को एक बार ऑन कर देता हूँ वीडियो अपलोड करने के अपलोड करने के बाद। जैसे स्पीड आ रही है दो चार एम बी की, मतलब स्लो चल रहा है वीडियो अपलोड होने में, तो उस टाइम मैं अपने एयरप्लेन मोड को ऑन कर देता हूँ और उसके बाद एक आधे मिनट बाद फिर ऑफ़ कर देता हूँ। इससे क्या होता है, एक बार हमारा नेटवर्क जाता है और फिर दोबारा से आ जाता है और हमारी जो vodafone की इंटरनेट की अपलोड की स्पीड है वो ज़्यादा हो जाती है। मैंने कई बार इसको ट्राई किया है, आप भी ज़रूर ट्राई करना। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।